Hello everyone, welcome to our channel. आज आपको साइंस की प्रैक्टिस सेट की नई सीरीज आपको देने जा रहे हैं। इसमें आपके बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए हुए हैं, तो आप सारे क्वेश्चंस को पहले तो खुद से करने की कोशिश कीजिएगा। उसके बाद आपने जितना किया है, जितना भी आप कर पाए हो, वो सारा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने कितना क्वेश्चन किया है। इसके अलावा अगर आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो रही है तो हमारा टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक हम आपको इसके डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं और जितने भी हमारे वीडियोस हैं वो आप देख सकते हैं। बहुत सारी साइंस की प्रैक्टिस सेट अभी तक दी जा चुकी है, तो जो लोग भी नए हैं, जिन्होंने अभी तक पिछले प्रैक्टिस सेट को नहीं देखा है, वो जनरल साइंस के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। एक अलग प्लेलिस्ट है जनरल साइंस की, उसमें आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगे, वहाँ से आप इसको देख सकते हो। तो आइए शुरू करते हैं। आज का आपका पहला क्वेश्चन जो है वो है सिलिकोसिस इज़ ए। सिलिकोसिस क्या होता है? इसकी ऑप्शंस हैं kidney disease, liver disease, lung disease and neurological disorder. इसमें आप बेसिकली जो लीवर डिजीज़ होता है उससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसको याद रखिएगा। ये जनरली अल्कोहल से अफेक्टेड होता है, अल्कोहल की वजह से लीवर सबसे ज़्यादा अफेक्टेड होता है। लेकिन सिलिकोसिस जो है वो लंग से रिलेटेड डिजीज़ है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी, ये एक लंग डिजीज़ है। अगला क्वेश्चन है आपका आयोडाइज्ड साल्ट कॉन्टेंस। आयोडाइज्ड नमक जो होता है उसमें क्या प्रेजेंट होता है? इसके ऑप्शंस हैं free iodine, calcium iodide, magnesium iodide, potassium iodide. Free iodine कभी भी किसी भी चीज़ में प्रेजेंट नहीं हो सकता है, क्योंकि उसे ह्यूमंस या प्लांट इस फॉर्म में नहीं ले सकते हैं। हम जब भी किसी एलिमेंट को लेते हैं तो उसको किसी न किसी कंपाउंड के फॉर्म में या फिर आयंस के फॉर्म में लेते हैं। ये चीज़ याद रखिएगा, कभी भी फ्री मेटल या नॉन मेटल आप नहीं ले सकते हो ऐसे ही। कैल्शियम आयोडाइड भी नहीं ले सकते हैं आप, कैल्शियम मैग्नीशियम आयोडाइड भी नहीं ले सकते हैं, क्योंकि ये सारे ऑलमोस्ट आपके जो कंपाउंड बनते हैं वो काफ़ी हैवी हो जाते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डी, पोटेशियम आयोडाइड। इसका फॉर्मूला होता है के आई, पोटेशियम आयोडाइड, इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है BMD test is held for diagnosis of. BMD test किसके लिए किया जाता है? इसके ऑप्शंस हैं dengue, malaria, osteoporosis and AIDS.
मलेरिया आप जानते हो एक प्रोटोजोअन डिजीज़ है जो कि प्लाज्मोडियम की वजह से होता है और ये मच्छर के काटने से होता है। जनरली आप जानते हो फीमेल एनोफिलीज मॉस्क्यूटो से। तो ये याद रखिएगा, मलेरिया से भी रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एड्स आप जानते हो इसका फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम और ये एचआईवी की वजह से होता है, जिसको हम बोलते हैं ह्यूमिनो इम्यून ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। तो ये एक रेट्रोवायरस होता है और ये एक वायरल डिजीज़ है। मलेरिया एक प्लाज्मोडियम डिजीज़ है, डेंगू एक बैक्टीरियल डिजीज़ है, लेकिन ओस्टियोपोरोसिस ये एक ऐसा डिजीज़ होता है जो आ, मतलब आपके जो बोन्स होते हैं उनको वो वीक कर देता है या उनको डिफॉर्म कर देता है। ऑस्टियोपोरोसिस मतलब आपके जितने भी बोन्स हैं वो फ्रेजाइल हो जाएंगे, वो काफ़ी जल्दी ब्रेक हो जाएंगे और उनमें जो भी स्ट्रेंथ होती है वो ख़त्म हो जाती है। बेसिकली ये कैल्शियम को बोन से हटाने का काम करता है और अगर कैल्शियम हट जाए तो आपके बोन डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, तो इसे बोलते हैं ऑस्टियोपोरोसिस। एड्स के टेस्ट के लिए इलीसा यूज़ किया जाता है, ये भी याद रखिएगा, बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया है इलीसा। तो और मलेरिया के लिए भी अलग टेस्ट किए जाते हैं, लेकिन जो बीएमडी टेस्ट होती है वो ऑस्टियोपोरोसिस के लिए की जाती है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी। अगला क्वेश्चन है, a man who does not know when to stop eating is suffering from. एक आदमी जिसे पता नहीं चले कि कब खाना ख़त्म करना है या कितना खाना है, वो किस डिजीज़ से सफ़र कर रहा होता है। बेसिकली इसे डिजीज़ नहीं मानते हैं हम, लेकिन ये एक डिजीज़ है जब आपको पता ही ना चले कि कितना खाना है। इसके ऑप्शंस हैं bulimia, diabetes, anorexia nervosa and hyper acidity. Diabetes नहीं है क्योंकि डायबिटीज़ जो है वो ब्लड में ग्लूकोज लेवल बढ़ने की वजह से होता है। हाइपर एसिडिटी भी नहीं हो सकता है, जब एच सी एल आपके स्टमक में बढ़ जाता है तो एसिड कंटेंट बढ़ जाता है और वो हाइपर एसिडिटी एसिडिटी बन जाती है। एनोरेक्सिया नर्वोसा एक मतलब आपकी जो वेन्स होते हैं उसमें उसके ब्लॉकिंग को जनरली कहा जाता है, लेकिन जो बुलीमिया होती है वो आपका ऐसा डिजीज़ होता है जो कि जिससे आपको पता नहीं चलता है कि आपको कब खाना स्टॉप कर देना है, नहीं खाना है। इसका करेक्ट आंसर होगा ए। अगला क्वेश्चन है, food poisoning is due to. जो फूड पॉइजनिंग होती है वो किसकी वजह से होती है? इसके ऑप्शंस हैं E coli, salmonella bacilli, pseudomonas and candida.
बेसिकली फूड पॉइजनिंग की जब भी बात आती है तो हम इकोलाई सोचते हैं, बट इकोलाई नहीं होगा। और इकोलाई का फुल फॉर्म होता है इस्चेरेसिया कोलाई, ये भी याद रखिएगा। कैंडिला, कैंडिडा या स्यूडोमोनस की वजह से नहीं होता है, ये साल्मोनेला बैसिली की वजह से होता है। और टाइफाइड साल्मोनेला टिफ़ी की वजह से होता है, ये याद रखिएगा, टाइफाइड साल्मोनेला टिफ़ी। अगर मान लीजिए कभी ऑप्शन में इस तरह के दे दे तो आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। साल्मोनेला टिफ़ी से आपका टाइफाइड होता है एंड साल्मोनेला बैसिली से फूड पॉइजनिंग होती है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन है, itai itai disease is caused by chronic poisoning of. Itai itai disease किसके पॉइजनिंग की वजह से होता है? इसके ऑप्शंस हैं mercury, nickel, cadmium and lead. Lead या निकेल की वजह से इतना कोई सीरियस डिजीज़ नहीं होता है, लेकिन जो इताई इताई डिजीज़ है ये कैडमियम की पॉइजनिंग की वजह से होती है। इसका करेक्ट आंसर होगा सी, इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, ergotism is due to consumption of. Ergotism किसके कंजप्शन की वजह से होता है? इसके ऑप्शंस हैं contaminated grains, rotting vegetables, contaminated water, safe cooked food. Safe cooked food से कभी कोई डिजीज़ नहीं हो सकता है। जब भी कोई डिजीज़ होगा तो वो इन तीनों की वजह से ही होगा। कॉन्टामिनेटेड वाटर की वजह से इकोलाई होता है, टाइफाइड होता है, ट्यूबरक्लोसिस होता है, डेंगू हो सकता है। तो ये सारे डिजीज़ कॉन्टामिनेटेड वाटर की वजह से हो सकते हैं। बेसिकली जो टाइफाइड वगैरह होता है वो इसी की वजह से होता है। रॉटिंग वेजिटेबल्स की वजह से भी बहुत ज़्यादा हो सकता है, तो बहुत सारे डिजीज़ हो सकते हैं। कॉन्टामिनेटेड ग्रेन्स की वजह से बेसिकली एर्गोटिज्म होता है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए। अगला क्वेश्चन है, tuberculosis is caused by a. Tuberculosis किसकी वजह से होता है? इसके ऑप्शंस हैं bacterium, virus, fungus and protozoan. Disease से रिलेटेड मैंने एक वीडियो डाली हुई है, आप प्लेलिस्ट में जाके उसको देख सकते हैं कौन सी डिजीज़ किसकी वजह से होती है। Fungal disease, viral disease, protozoan disease, जितनी भी अलग अलग जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, जो पैथोजेंस हैं, उनकी वजह से जो डिजीज़ होता है और उनके नेम्स भी मैंने प्रोवाइड किए हुए हैं। Human health and disease, human health and disease नाम से आ, हमारा वीडियो है, आप प्लेलिस्ट में जाके उसको देखिएगा, वहाँ आपको मिल जाएगा। और ये सारे जितने भी डिजीज़ हैं इन्हें आप नोट भी कर सकते हो और वहाँ से पढ़ लीजिएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ए। ये एक बैक्टीरियम की वजह से होता है। आ, ट्यूबरकुलाई नाम ही है उस बैक्टीरियम का और उसी की वजह से ट्यूबरकुलोसिस होती है। अगला क्वेश्चन है, Minamata disease is caused due to. Minamata disease किसकी वजह से होता है? इसके ऑप्शंस हैं arsenic, lead, mercury and cadmium. Cadmium की वजह से इताई इताई डिजीज होती है। आर्सेनिक बेसिकली यूज़ किया जाता है कैंसर वगैरह को पता लगाने के लिए। मरकरी की वजह से मीना माता डिजीज होती है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी। अगला क्वेश्चन है, carbon monoxide poisoning affects mainly which one of the following. Carbon monoxide की पॉइजनिंग अगर हो जाती है तो वो किस चीज़ को सबसे ज़्यादा अफेक्ट करता है? इसके ऑप्शंस हैं digestive activities, liver functioning, kidney functioning, oxygen carrying capacity of food of blood sorry. Carbon monoxide आप जानते हो सीओ होती है, ये काफ़ी हार्मफुल इफ़ेक्ट कॉज करता है अगर आपकी बॉडी में किसी भी तरह से पहुंच जाए तो। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डी। ये ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी को ख़त्म कर देता है क्योंकि हीमोग्लोबिन के साथ इसकी बाइंडिंग जो होती है वो ऑक्सीजन के बाइंडिंग से 300 टाइम्स ज़्यादा होती है। तो ये हीमोग्लोबिन से बाइंड कर लेता है और उसके बाद ऑक्सीजन उससे बाइंड नहीं कर पाता है। तो ये ध्यान रखिएगा, carbon monoxide basically oxygen carrying capacity को अफेक्ट करता है। अगला क्वेश्चन है, saliva help in the digestion of. Saliva किसके पाचन में हेल्प करता है या सहायक होता है? इसके ऑप्शंस हैं starch, protein, fibres and fat. Saliva में टैलिन प्रेजेंट होती है, टैलिन आप याद रखिएगा इसको। और टैलिन जो होती है वो डाइजेस्ट करता है बेसिकली स्टार्च को, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए। ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट स्टार्च जो है वो माउथ में ही डाइजेस्ट हो जाता है ड्यू टू सैलिवा। तो ये याद रखिएगा कि स्टार्च के ग्लूकोज के मतलब जो ग्लूकोज के फॉर्म है, सेलुलोज, ग्लूकोज, इनका डाइजेशन माउथ में ही हो जाता है। और ये अगला क्वेश्चन है आपका, which one of the following is paramagnetic in nature. इसके ऑप्शंस हैं iron, hydrogen, oxygen and nitrogen. Paramagnetic कहने का मतलब है जिसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हो, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो तो वो पैरामैग्नेटिक कहलाता है। अगर पेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो तो डायमैग्नेटिक कहलाता है। तो इसमें अगर आप देखोगे तो सबसे ज़्यादा मतलब आयरन आप जानते हो ट्वेंटी सिक्स होती है, ये आप डी सिक्स लेते हो थ्री डी सिक्स होता है, हाइड्रोजन आप एच वन होता है, नाइट्रोजन भी आपका उसका सेवन एटॉमिक नंबर होता है एंड ऑक्सीजन का एट होता है। इसमें सबसे ज़्यादा जो पैरामैग्नेटिक नेचर का होता है वो होता है ऑक्सीजन, क्योंकि इसके पास दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बचते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि ऑक्सीजन कितने इलेक्ट्रॉन से पैरामैग्नेटिक माना जाता है, तो इसके पास दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और इसलिए हम इसको पैरामैग्नेटिक कहते हैं। आयरन आप जानते हो कि एफ ई के फॉर्म में होता है, हाइड्रोजन एच टू के फॉर्म में होता है, नाइट्रोजन एन टू के फॉर्म में होता है एंड ऑक्सीजन भी आपका ओ टू के फॉर्म में होता है। तो जो ओ टू होता है वो पैरामैग्नेटिक होता है, ये भी ध्यान रखिएगा, ये नहीं कि सिंपल ऑक्सीजन पैरामैग्नेटिक है। ओ टू आपका पैरामैग्नेटिक है विथ टू अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। अगला क्वेश्चन है the first heavy water plant, the first heavy water plant was established in. Heavy water plant पहला कहाँ पे इस्टेब्लिश किया गया था? इसके ऑप्शंस हैं बेंगलोर, भोपाल, नांगल एंड हैदराबाद। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सी। सबसे पहले हैवी वाटर प्लांट नांगल में इस्टेब्लिश किया गया था। अगला क्वेश्चन है which of the following is non electromagnetic element. इनमें से कौन सा नॉन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एलिमेंट है? इसके ऑप्शंस हैं nickel, cobalt, chromium and copper. आप जानते हो कॉपर में जनरली हम जब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो डी टेन लिखते हैं एंड फोर एस वन होता है, और इसकी वजह से ये मैग्नेटिक बिहेवियर कम शो करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बिहेवियर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी। इस ऑप्शंस में बेसिकली कॉपर भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होता है, लेकिन ये काफ़ी लेस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होता है। इन जो भी ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं उनमें अगर कुछ और ऑप्शन दिया हुआ रहे तो उस केस में कॉपर आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एलिमेंट होगा, नॉन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एलिमेंट नहीं होगा। तो इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि किस तरह के ऑप्शंस आपको दिए जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है liquid crystals are used in. इसके ऑप्शंस हैं wrist watches, display device, pocket calculator and all of the above. Liquid crystals जो हैं वो रिस्ट वॉचेज में भी यूज किए जाते हैं, डिस्प्ले डिवाइस में भी यूज किए जाते हैं, पॉकेट कैलकुलेटर्स में भी यूज किए जाते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है M R I is based on the phenomenon of. M R I किस पे बेस्ड होता है, किस फेनोमेनन पे। सबसे पहले तो एमआरआई होता क्या है, तो ये होता है magnetic resonance imaging. Magnetic resonance imaging ये कैंसर वगैरह के टेस्ट के लिए किया जाता है। इसके ऑप्शंस हैं nuclear magnetic resonance, electron spin resonance, electron paramagnetic resonance and diamagnetism of human tissue. इसका करेक्ट आंसर होगा A, nuclear magnetic resonance. Nuclear magnetic resonance use की जाती है मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग में। अगला क्वेश्चन है आपका, water jet technology finds application in. Water jet technology का यूज हम किसमें करते हैं? इसके ऑप्शंस हैं irrigation, drilling of mines, fire fighting and mob control. Generally water jet है तो हम सोचते हैं इरिगेशन में किया जाता होगा या फिर फायर फाइटिंग के लिए किया जाता होगा या मॉब कंट्रोल के लिए किया जाता है, लेकिन ये यूज़ किया जाता है ड्रिलिंग ऑफ माइंस के लिए। माइंस की ड्रिलिंग के लिए वाटर जेट का यूज़ किया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर बी है, याद रखिएगा। अगला है मिनरल्स आर, मिनरल्स क्या होते हैं? इसके ऑप्शंस हैं liquid, inorganic solids, gases and all of the above. Minerals जो हैं वो इनऑर्गेनिक सॉलिड्स होते हैं, जितने भी मिनरल्स हैं, तो इसको याद रखिएगा। इसका करेक्ट आंसर है बी। अगला क्वेश्चन है the principle of atom bomb is based on. Atom bomb जो तैयार किया गया है वो कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है? इसके ऑप्शंस हैं nuclear fission, nuclear fusion, nuclear spallation and none. इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ए, न्यूक्लियर फिजन। वहीं अगर हाइड्रोजन बम आपसे पूछा जाता है कि हाइड्रोजन बम किस पे बेस्ड होता है, तो वो न्यूक्लियर फ्यूज़न पे बेस्ड होता है। ये याद रखिएगा, हाइड्रोजन बम न्यूक्लियर फ्यूज़न पे एंड एटम बम जो है वो न्यूक्लियर फिजन पे बेस्ड होता है। अगला क्वेश्चन है which of the follow which is the most abundant element after oxygen. इसके ऑप्शंस हैं silicon, carbon, sodium and chlorine. Oxygen के बाद एनवायरनमेंट में सबसे ज़्यादा कौन सा एलिमेंट प्रेजेंट है? इसका करेक्ट आंसर है ए, सिलिकॉन। ऑक्सीजन के बाद सबसे ज़्यादा प्रेजेंट होता है। अर्थ में ये चीज़ ध्यान रखिएगा, एनवायरनमेंट में आप जानते हो सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन होता है, उसके बाद ऑक्सीजन होता है।
लेकिन अर्थ में सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन होता है, उसके बाद सिलिकॉन होता है, फिर एल्युमिनियम होता है। तो ये याद रखिएगा, ये ओवरऑल आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस थे। अगर आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस वीडियो को please like, share and subscribe करें इस चैनल को, और बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। और हमारे प्लेलिस्ट में बहुत सारी वीडियोस डाली हुई हैं, तो आप वहां से जाके उसको देख सकते हैं। Thank you.